दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jays the news. Maharashtra में शरद पवार की पार्टी एनसीपी कोटे से मंत्री nawab malik के खिलाफ में अभी-अभी एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है और इस अपडेट की वजह से nawab malik की हालत पूरी तरह से ख़राब हो चुकी है। जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि nawab malik को पिछले कुछ टाइम पहले ईडी की टीम ने गिरफ्तार किया था और पिछले काफ़ी टाइम से लगातार nawab malik जुडिशियल कस्टडी में बंद है। लेकिन अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में अभी-अभी ईडी के द्वारा एक बहुत ही बड़ी अपडेट दी गई है, जहां पर ईडी के द्वारा बताया गया है कि nawab malik के केस में फाइनली ईडी के द्वारा आज फाइनल चार्जशीट सबमिट किया जाएगा। आप सबको बता दूं कि पिछले काफ़ी टाइम से लगातार ये अपडेट आ रही थी कि nawab malik के केस में जल्द ही ईडी की टीम चार्जशीट सबमिट करने वाली है, लेकिन आज फाइनली ईडी के द्वारा कंफर्म कर दिया गया है कि आज शाम तक इसमें अपनी फाइनल चार्जशीट सबमिट कर दी जाएगी। सबसे बड़ी बात, nawab malik को इससे एक, एक बहुत बड़ा झटका इसलिए लगा है क्योंकि nawab malik के केस पर कल जो है सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने वाली है और सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने से पहले ही आज के दिन ही ईडी के द्वारा चार्जशीट सबमिट करने का मतलब सीधा-सीधा है कि ईडी नहीं चाहती nawab malik को किसी भी हालत में कोई भी राहत प्रदान की जाए, वो भी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। यानी यहाँ पर सीधा सा मतलब है कि अगर ईडी आज चार्जशीट में ये सब, ये कंफर्म कर देती है कि nawab malik का कहीं ना कहीं से कनेक्शन जो है दाऊद इब्राहिम और मनी लॉन्ड्रिंग केस में था, तो इसका सीधा-सीधा बात कंफर्म हो जाएगी कि कल इनको कोई भी राहत सुप्रीम कोर्ट के द्वारा नहीं दी जाएगी। इसीलिए ईडी की टीम ने इतना बड़ा कदम उठाया है और उन्होंने बोला है कि आज शाम तक अपना चार्जशीट इसमें सबमिट कर देंगे। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।